अगले सप्ताह होली का त्योहार है, जिसके चलते शहर के दुकानदार अलग अलग रंगों के गुलाल बना रहे हैं, लेकिन लॉकडाउन के चलते गुलाल दुकानदार काफी परेशान हैं। गुलाल का कारोबार नहीं कर पाने से शहर के दुकानदारों पर बैंक से लिए लोन की किश्त देना काफी मुश्किल हो रहा है। आइए डालते हैं एक नजर। होली यह भारतीय त्योहार है। होली आते ही रंग बिरंगी गुलाल की दुकानें एक सप्ताह पहले से बाजारों में सज जाती है, लेकिन corona महामारी ने अभी भी अपने खतरनाक वायरस से लोगों का पीछा नहीं छोड़ा है, जिसके चलते corona से मरने वालों का आंकड़ा बढ़ रहा है। corona बढ़ने से शहर में लॉकडाउन भी लगाया गया है, जिससे गुलाल बनाने वाले व्यवसायी काफी परेशान है। शहर के कुछ गुलाल बनाने वाले व्यवसायिकों ने बैंक से कर्जा लेकर आरारोट की बैग की खरीदी भी की है। हर बैग में तकरीबन 50 किलो आरारोट गुलाल बनाने के लिए लाए गए हैं। होली का त्योहार नजदीक भी आ गया है और गुलाल बनाने का काम भी शुरू है, लेकिन लॉकडाउन लगने से गुलाल बनाने वाले व्यवसायिक काफी चिंतित और परेशान है। आइए इनसे हमारे संवाददाता संजय बेरे इन्होंने बातचीत की है। होली के गुलाल का रंग हो गया फीका में।
होली होली एक ऐसा त्यौहार जिसे रंगों का त्यौहार कहा जाता है। होली में हर कोई रंगों से सराबोर हो उठता है, मगर अफसोस के आए दिन corona को लेकर होली होली एक ऐसा त्यौहार जिसमें सभी रंग रहते हैं, रंगों में सराबोर हर कोई हो, हो उठता है और रंगों की यह होली इस बार कैसी रहेंगी, आइए हम जानना चाहेंगे। इस समय में हम एक ऐसी दुकान में आए हुए हैं जहां प्रतिवर्ष के अनुसार इस वर्ष भी होली के रंग बनाए जा रहे, अबीर बनाया जा रहा है। तो क्या कहना चाहते हैं दुकानदार, उनसे जानना चाहते हैं। इस समय में हमारे साथ में नीलेश नाचनकर, जो कि रंगों के व्यापारी है और शहर में हर कोई इन्हीं की दुकान का रंग लेता है, उनसे जानना चाहेंगे। नाचनकर साहब, ये बताएं कि जिस प्रकार से होली आने को है, एक तरफ corona है और रंगों का कामकाज शुरू है, क्या कहना चाहोगे आप?
corona के कारण तो पूरा कामकाज ही ठप है, अभी तो बंद है पूरा। और सबसे बड़ी विषय तो ये है कि पिछले साल भी यही हुआ, पिछले साल भी आठ दिन पहले corona आया था और उसके कारण इस साल तो पूरा ही व्यापार ख़त्म, बंद। आज हमारी पंद्रह आठ दस दिन से दुकान बंद है और मैं तो बोलता अगर इक्कीस तारीख को दुकानें खुलती है तो हो सकता है कि हमारा जो माल पड़ा हुआ है थोड़ा बहुत तो भी निकल जावे। हम तो यही चाहते हैं कि भैया ये corona सबको ख़त्म करके लेके जावे भैया, ख़त्म।
लेकिन जहाँ रंगों की बात आती है, क्या ग्राहक आ रहे हैं आपके पास?
नहीं नहीं, बिल्कुल ग्राहक नहीं आ रहे, कारण जो फुटपाथ पे बैठने वाले व्यापारी है और उसके बाद में जो उनसे हमारे से जो व्यापारी लेने वाले जो फुटपाथ में बैठते हैं जब अगर समझ लो लॉकडाउन ही रहेगा तो फिर व्यापार कहाँ से होगा, फुटपाथ पे कौन खरीदेगा उनसे माल करके फुटपाथ के लोग यही कर रहे हैं। अभी कोई खरीदी कर नहीं रहे, कुछ नहीं रहे, पूरा बाजार शांत है, कुछ भी गुलाल नहीं बिक रहा है। गुलाल की पोजीशन भी बहुत ख़राब है इस बार। रंग पूरा सबके पास पिचकारी से लेके तो रंग सब चीज़ें पड़ी हुई है, कुछ भी व्यापार नहीं हुआ, 5-10% का भी व्यापार नहीं हुआ।
कितना नुकसान होने का अंदेशा है?
अब वो तो हम बोल नहीं सकते नुकसान अभी, लेकिन नुकसान सबका हुआ है और पूरे 100% नुकसान हुआ है। ना कि आप बोल सकते कि भैया 50% इस बार चली, 100% ही होली नहीं चली, 100%। अभी 21 तारीख के बाद जो लॉकडाउन खुलता है उसमें क्या व्यापार होता है वही हमारे लिए बहुत कुछ है।
तो नीलेश नाचर के इन्होंने बताया कि किस तरह से रंगों से लोगों का नुकसान हो रहा है। कहने का मतलब व्यापार चौपट होने की कगार पे है। और दूसरे का ऐसे कलर के व्यापारी हमारे साथ में, अ, गुलाल के जो व्यापारी है, अ, वे हमारे साथ में आदमने जी, उनसे जानना चाहेंगे। आदमने साहब, ये बताइए कि प्रतिवर्ष अनुसार इस वर्ष भी आपके पास काफ़ी बोरे आए हुए हैं जिसके अंदर में आप गुलाल बनाते हो, क्या कहना चाहोगे?
इस बार हमने होली की तैयारी करते हुए बैंक से कम से कम 15-20 लाख लोन लिया, मगर 15 तारीख से लॉकडाउन लग गया अचानक और हमारा माल जैसा का वैसा पड़ा है। ग्राहक पूछ रहे क्या लॉकडाउन कब खुलेगा, लॉकडाउन का भी खुलने का कोई चांस नहीं दिख रहा। लोग बोल रहे कि किस तारीख से खुलेगा, मगर कोई चांस नहीं, हमारा माल जैसा का वैसा पड़ा है। हमारे जो वर्कर लोग हैं उनका भी पगार देने का मुश्किल हो रहा है और आगे चल के बिजली का बिल आएगा, ऊपर से अभी मार्च महीने के एंडिंग में जीएसटी, जीएसटी मांगेंगे, ऊपर से इनकम टैक्स, इनकम टैक्स है, हम कहाँ से भरेंगे। एक तो बैंक का लोन लिया है वो भी आंग पे पड़ा है और इतना माल हमने खरीद के रखा है, कम से कम 20-25 लाख का माल आया है, वो कहाँ, कहाँ, कहाँ बेच सकते हैं हम। हमने, मैंने, हमारा गुलाल का कारखाना है श्री कृष्ण नगर में।
तो दर्शकों, हमने देखा कि दोनों कलर व्यापारी ने और जो गुलाल व्यापारी उन्होंने किस तरह की बात की। उन्होंने ये बताया कि होली के रंग में हर कोई सराबर हो होना चाहता है, मगर अफसोस कि corona जब से आया हुआ है उस दिन से काफ़ी सिरदर्द बना हुआ है। ऐसे में जो एक भारतीय जो त्यौहार है होली का, वो भी लोग अभी मनाएंगे या नहीं मनाएंगे, ये भी एक प्रश्न चिन्ह सा लग चुका है। क्योंकि गुलालों का जो व्यापार है वहाँ पे कई छोटे बड़े दुकानदार आते हैं, गुलाल खरीदते हैं, फिर ग्राहकों के पास जाता है, फिर एक ग्राहक, उसके बाद ग्राहक फिर गुलाल खेलता है, यानी रंग पंचमी के दिन रंग उड़ाता है। मगर अफसोस कि लॉकडाउन के चलते लोगों की दुकानें बंद है, कारोबार बंद है, बिजली का बिल और कर्मियों का बिल देते देते इस व्यापारियों की रीढ़ की हड्डी टूट चुकी है। आखिरकार लाखों का माल पड़ा हुआ है। हम जहां जिस गोदाम में हैं आप देख सकते हैं कि लाखों का माल पड़ा हुआ है। ऐसे में होली के रंग में कहीं ना कहीं corona ये भंग डालने का काम कर रहा है। लेकिन एक बात तो कहते हैं कि होली के दिन रंग खेला जाता है, गिले शिकवे भूलकर दोस्तों दुश्मन को गले लगाया जाता है, मगर corona एक ऐसा दुश्मन बना है जो इस रंगों से भी सबको दूर करते हुए नजर आता है। कैमरा पर्सन मोनू खान के साथ संजय मिरे, INBCN NEWS, nagpur.